एक लक्ष एक काम पंखांजूर को जिना बनाने की मांग एक और पूर्विधायक मंतुरम पवार ने ठाना दूसरी और नारी सक्ति ने कहा जीला नहीं तो ओट नहीं 36 गड़ का एक ऐसा जगा जहां 4 लग के अबादी रहने वाले हैं लेकिन उनका जीला मुख्याला इतना दूर होगा यह भी तो किसी नहीं नहीं सोचा जीला मुख्याला को पास लाने की मांग ना जाने कितनी बार किया जा चुक है इसके लिए कई ग्यापन दिये जा चुके ह इस्थाने नेताओं का कहना है जब छोटे छोटे जगहों को जीला बनाया जा सकते है तो पकानजोर जीला बनाने को लेकर हरम आपतनलों को पूर्ण कर रहा है और लाखों लोगी सुईधा का सवाल है तो आखरी इस पर अमल क्यों नहीं किया जा रहा है इन मुद्दों को जल्द जल्द पूरी करने की रन्निती तैयार की जा रही है जिस पर पूरु विधायक रहे मंतुराम पवार का कहना है कि यहां छेत्र वीर ग्यांसे की भूमी है और हर माम दर्णों के अधार पर पखांजोर जीना बनने का हक रखता है हम अधीवस्य संभाज और सरो समाज बंगाली संभाज जितने भी हैं सारे लोगह कठ्ठा हो पिए जी बनाने के लिए परलकोट संगर समिती बनाया हैं और इसमें हम जीलए इसलिए और यहां सिर्फ कांकेर की दूरी लगबग जो है और यह दूरी के वज़े से जो है यहां के आदिवाशी मंगाली भाईयों को दिक्कत होती बहुत समस्य होती गरीब लोग जाने सकते हैं हम चाहते हैं कि पकांजुर जिला बने और चोटी मोटी समावसा का ऐसी समाधान हो बड़े अधिकारी आगे की रणिती अभी तो गाउं गाउं जा रहे हैं जनता के साथ संपर्क कर रहे हैं लोगों का सहीयोग ले रहे हैं और लोग संगटित होके आगे मांग करेंगे और हस समस्य को सुने मांग को पूरा करें अज सेक्टर की तीसरी बैठेक में आप देख रहे हैं कि जंसंत जंता इस आंदोलों से जूड़ रहे हैं और अपनी हक की लड़ाई मांग रहे हैं और जहां तक प्रदेश के मुख्याक मुखमंतरी हमारे भुपेज भगल जी कहना है कि प्रसेशन से जंताओं की दूरी कम करने के लिए जिलाय बना जाए उस दिश्टी कौन से देखा जाए तो सबसे दूरी में पुरे 36 गड़ में अज़िक कोई बैठा हुआ है 200 कि दूरी में एक मादर पक हंजूर की जंता पठे हुए इसलिए सबसे पहले जिला के हक हमें मि देखे हमारा पहला मांग को यह है कि प्रल्खोट पकांजूर को जिला बनवाने का और यह कारेक्राम हमारा 10-15 दिन हुआ है कंटिनीव चल रहा है आज 8 ग्राम पंचायत का बड़े भरी यहां पर मिटिंग है और उसमें देख रहे हो कि हजारों से ज्यादा भिड में छेत निथरह के सारे मुख्या यहां पर मोजूद हैं सारे जन्परतिनीधी, सारे पार्टि यह हम ओस्थ मौजूद हैं सबका एक ही मंग है एक issue है कि छेत्रफल को देखते हुए हमारी जन्तसंशा को देखते हुए और विशेश करके मैं राज्य सरकार और प्रदेश के मुख्य मंत्री से निवेदन करूँगा, मांग करूँगा कि 36 गड़ में प्रथम सहीद गेन सिंग का ये जन्म भूमी है, उनका कर्म भूमी है इसलिए उनका गेन सिंग के सहीद के समान देने के लिए, पूरा जन्ता का मांग है कि पकांजूर परल कोट को सहीद गेन सिंग के समान के लिए पकांजूर को जीला बनाएए अब देखे अंतागर विधान सभा का केंद्र बिंदू है पकांजूर जब जब भी चुना हुआ चाहे लोग सभा हो चाहे विधान सभा हो निर्ण यहीं से होता है पर मैं उस मुद्दे में जाना नहीं चाहता यूँकि सारे पार्टी के लोगों ने हमारे सदस्य पददिकारी ने यहां पर आकर जिला का समर्थन कर रहे हैं पर यह जरूर कहूंगा कि पकांजूर को आज न कल जिला तो देना ही होगा और यह जब तक जिला नहीं होगा तब तक हमारा मांग, देखिए जिला नहीं बनने वाला बाती नहीं है, चूंकि चतिर बातों सोला जिला था, आज बत्तिर जिला हुआ, हम लोग अविभाजित बस्तर में थे, मातर एक जिला था, आज साथ जिला हो गया, इसको देखते हुए मैं तो दावा के साथ कह सकता कि पखांजूर को आज नकल जिला बनाना हुआ, यह सेत्रयों की विकास की शोच है, आज की जो सरकार है, शरकार ने छोटे चे-छोटे जगा जिला बना दिये, अभी मरभाई पेंड़ा गरोली को जो जिला बनाया, उसमें मातरा 222 गाव है, और उसमें 170 लाग जन संक है, उसको भी जिला बना दिये, एक तॉम्भीकापूड है, उसमें 1 लाग 2 अचोवी हाज जन संक है, उसको भी जिला बना दिये, उसके बाद Wार्ट झीला में 1 लाग 155 जन संक है, इतने छोटे छोटे जगाज कर जीला बना सकते आजए तो परोल ल्कौट में 3-4 लाग के उ जिला बनाने के लिए ये शाषन हिचा करा है तो मैं निवेदान करना चाहूंगा कि जनता जाग चुका है अगर शाषन जिला नहीं बनाएंगे तो जनता इसके अगया रंडिती बनाएंगे हमारे शंगाल समीती की पदा देकर बैटेंगे और करी से करी कदम उठाना पड़े पुरुष लोग तो कैसे भी जा सकते हैं वरे जिला में तो हमारे जिला से बहुत दूर है लेकिन महिला जैसे हमारे लड़की बहन लोग जो भी है उनको बहुत सारा तकलिप होता है जाने आने में इसलिए वह लोग ज्यादा परलिग भी नहीं पाते हैं जैसे कि कॉलेज व ineए जा पाते हैं कई अशुविदा हनको इसलिए हम चाहते हैं कि हमारे यहाद परन्जुर में जिला बने और नारी शक्ति का bütün वी कुछ विकास हो और हम क्योंने के लिए हम सभी साथ थैं पराण्दी से Avec चलि आ वने कि यहां तक जाना है हम जाएंगे लेकिन जिला बनाती ही रहेंगे जिसके प्रति आशा किये है कि हम जिला बनाने के लिए पकांजूर में सायोग करेंगे हमारे जो जनप्रतिनी भी है हम भी तो किसी से उम्मीद रखते हैं लेकिन आज वो हमारे वीच में नहीं है तो देखेंगे हमारी मतावैनों के तक्तिव हो रहे हमारे विशह में अगर नहीं सोचेंगे कि किसी नेता को वोट में जिताना है तो सबसे पहले पकांजूर रहता है और